National curriculum framework, जिसको शॉर्ट में कहते हैं एनसीएफ और इसको हिंदी में कहते हैं राष्ट्र पाठ्यचर्या रूपरेखा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ncf 2005 के बारे में कि ncf 2005 है क्या और कौन-कौन से ऐसे बिंदु हैं, पॉइंट्स हैं जिसके बारे में इस एनसीएफ में चर्चा की गई है। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम एनसीएफ की बात करते हैं कि एनसीएफ है क्या। तो NCF national curriculum framework, Hindi में कहते हैं राष्ट्र पाठ्यचर्या की रूपरेखा। रूपरेखा फ्रेमवर्क मतलब क्या है कि नेशनल लेवल पर किस तरह का करिकुलम होना चाहिए, बच्चों को क्या पढ़ाया जाए, एक देश में रहने वाले जो बच्चे हैं उनको किस तरह से तैयार करना है कि जो कंट्री की जो नीड है उसको पूरा किया जा सके, क्या पढ़ाया पढ़ाना है बच्चों को। तो इन चीजों की चर्चा किसमें की जाती है, एनसीएफ में, National Curriculum Framework, कि बच्चों को क्या पढ़ाया जाए। अगर बच्चा स्कूल लेवल पे है तो प्राइमरी लेवल पे उनको क्या पढ़ाया जाए, क्या-क्या सब्जेक्ट होने चाहिए, सब्जेक्ट में क्या-क्या चीजें, क्या-क्या कंटेंट होना चाहिए। सेकेंडरी लेवल पे बच्चों को कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाए, सीनियर सेकेंडरी लेवल पे बच्चों को क्या पढ़ाया जाए, कॉलेज लेवल पे बच्चों को क्या पढ़ाया जाए। तो इन सभी का एक फ्रेमवर्क जो होता है, एक दिशा निर्देश होता है, एक जो गाइडलाइंस होती है वो एनसीएफ में होती है। एनसीएफ एक डॉक्यूमेंट है जिसमें पता चलता है कि भाई, अ, कंट्री की नीड को ध्यान में रखकर, अ, बच्चों को किस तरह से तैयार किया जाए, बच्चों को क्या-क्या पढ़ाया जाए, क्या-क्या सिखाया जाए, किन-किन मेथड्स का प्रयोग किया जाए। तो यहाँ पे, अ, टीचर्स के लिए भी गाइडलाइंस होती है कि उनको बच्चों को पढ़ाना कैसे है, किन-किन विधियों का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या-क्या एक्टिविटीज करवा सकते हैं, तो क्या सब्जेक्ट होना चाहिए, किस तरह से उन सब्जेक्ट को पढ़ाना है, ये सारी की सारी गाइडलाइंस हमें एनसीएफ में मिलती है। The NCF has been revised 4 times की आजादी के बाद भारत में जो एनसीएफ है इस ये 4 टाइम, 4 बार रिवाइज हो चुका है, इसमें संशोधन हो चुका है। तो सबसे पहला जो एनसीएफ आया था 1975 में, उसके बाद सेकंड जो 1988, फिर 2000, फिर 2005। तो इस वीडियो में जो हम बात करेंगे 2005 की बात करेंगे, उसके बाद 2020 में एनईपी 2020 आया और उसके बाद एनसीएफ 2023 जिसका ड्राफ्ट बनकर तैयार हो चुका है और जब ये एनसीएफ जो पूरी, अ, बनकर रेडी हो जाएगा तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में हम एनसीएफ 2005 की बात करेंगे। और भारत में अभी वर्तमान समय में जो फॉलो किया जा रहा है एनसीएफ, कौन सा फॉलो किया जा रहा है, 2005 का। India is currently follow, following the NCF publish in 2005। अब हम एनसीएफ 2005 की बात करते हैं।
It was publish in India by NCERT in 2005 कि इसको 2005 में एनसीईआरटी के द्वारा पब्लिश किया गया। NCF 2005 encourages holistic development of children की जो NCF 2005 है बच्चों के समग्र विकास पर संपूर्ण जो विकास है उसको प्रोत्साहित करता है। और इसका उद्धरण रविन्द्रनाथ टैगोर का जो निबंध था सभ्यता और प्रगति, सिविलाइजेशन एंड प्रोग्रेस, वहां से इसको लिया गया। It was formed under the chairmanship of Professor Yashpal on the initiative of the Ministry of Human Resource Development. तो आज के टाइम में NEP 2020 के बाद तो नाम क्या हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। नहीं तो पहले इसको क्या कहा जाता था, पहले इसको कहा जाता था MHRD, Ministry of Human Resource Development. तो उसके जो अध्यक्ष थे प्रोफेसर यशपाल, तो उनकी अध्यक्षता में NCF 2005 का निर्माण किया गया। यह पाठ्यचर्या भारत में विद्यालयों के लिए पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तकों और शिक्षण प्रथाओं के लिए एक दिशा निर्देश के रूप में काम करता है। चाहे हम किस तरह का करिकुलम होना चाहिए, किस तरह की बुक्स होनी चाहिए, किस तरह से बच्चों को पढ़ाया जाए, तो इस सारी की सारी जो गाइडलाइंस है हमें NCF 2005 में मिलती है। NCF 2005 का अनुवाद संविधान की आठवीं अनुसूची में दी गई सभी भाषाओं में किया गया है। तो जैसे आप सबको पता है कि हमारे देश में ट्वेंटी टू लैंग्वेजेस, ऐसी भाषाएं, बाईस भाषाएं ऐसी हैं जिसको संवैधानिक दर्जा प्राप्त है और NCF 2005 को इन सभी भाषाओं में क्या किया गया, अनुवाद किया गया, इसका ट्रांसलेशन किया गया। NCF 2005 discusses each stage of school education कि NCF 2005 में विद्यालय शिक्षा के प्रत्येक स्तर पर, मतलब प्रत्येक जो स्तर है उसकी चर्चा की गई है। कौन कौन से स्तर हैं, pre primary, primary, upper primary, secondary, higher secondary. तो विद्यालय शिक्षा के जो अलग अलग जो स्तर हैं उन सभी की चर्चा NCF 2005 में की गई है। It is a type of document which has five chapter की अगर NCF 2005 की बात करें तो एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें टोटल कितने चैप्टर हैं, फाइव चैप्टर हैं, पांच अध्याय हैं। कौन कौन से, पर्सपेक्टिव, परिप्रेक्ष्य पहला, दूसरा है लर्निंग एंड नॉलेज, सीखना व ज्ञान, तीसरा इसका जो चैप्टर है एरियाज ऑफ करिकुलम, पाठचर्या के क्षेत्र, चौथा जो है स्कूल एंड क्लासरूम एनवायरनमेंट, विद्यालय व कक्षा का वातावरण, और इसका जो लास्ट चैप्टर है सिस्टमेटिक रिफॉर्म, व्यवस्थागत सुधार। तो एक एक के बारे में हम जानते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके फर्स्ट चैप्टर के बारे में, पर्सपेक्टिव के बारे में, इस अध्याय में स्वतंत्रता के पश्चात भारतवर्ष में किए गए शैक्षिक प्रयासों का संक्षिप्त वर्णन किया गया है कि in this chapter a brief description of the educational efforts made in India after independence. ठीक है, कि स्वतंत्रता के बाद भारत में शिक्षा की दिशा में क्या-क्या प्रयास हुए उसका जिक्र हमें पहले चैप्टर में मिलता है। अगर हम सेकंड चैप्टर की बात करें, लर्निंग एंड नॉलेज की, सीखना और ज्ञान की बात करें, the NCF recognise constructivism as a timely theory of children's learning, कि एनसीएफ में क्या बात की गई है कि निर्माणवाद को विद्यार्थियों के सीखने का सामयिक सिद्धांत माना गया, कि बच्चों को जो भी सिखाया जाए कंस्ट्रक्टिविज्म पे बेस होना चाहिए, कि बच्चों को सिर्फ रटाना नहीं है बल्कि इस तरह से सिखाना है कि बच्चे अपने नॉलेज को खुद से क्रिएट करें, अपने ज्ञान का निर्माण खुद से करें। फिर अगर थर्ड चैप्टर की बात करें, एरियाज ऑफ द करिकुलम, की पाठचर्या के क्षेत्र, तो various topic of the curriculum have been discuss in the chapter की इस चैप्टर में कि अलग-अलग स्टेज, जैसे हमने बात की pre primary, primary, upper primary, secondary, senior secondary, तो अलग-अलग स्टेज, किस स्टेज पर क्या-क्या सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाए जाने चाहिए, तो ये सारी चर्चा इसमें की गई है। उसके बाद अगर हम चैप्टर फोर की बात करें, स्कूल एंड क्लासरूम एनवायरनमेंट, ठीक है, कि विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण, कि विद्यालय किस तरह का होना चाहिए, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, क्लासरूम कैसे होनी चाहिए, क्लास का वातावरण कैसा होना चाहिए, टीचर्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये सारी की सारी बात जो है चैप्टर फोर में की गई है। इस अध्याय में विद्यालय एवं कक्षा के वातावरण का समावेशी एवं प्रजातांत्रिक स्वरूप का वर्णन किया गया है कि किस तरह का विद्यालय होना चाहिए, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, क्लासरूम क्या होना, किस तरह का होना चाहिए, क्या क्या फैसिलिटीज होनी चाहिए, टीचर्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, सारी की सारी जो बात है चैप्टर फोर में की गई है। उसके बाद अगर हम चैप्टर फाइव की बात करें, सिस्टमेटिक रिफॉर्म्स, व्यवस्थागत सुधार, तो इस अध्याय में शिक्षा में गुणवत्ता सुधार हेतु परिचर्चा की गई है कि in this chapter discussion has been done for improving the quality in education, की एजुकेशन में क्वालिटी कैसी लाई जाए, तो इस पर एक विस्तृत चर्चा की गई है चैप्टर फाइव में। फिर अगर की फॉर्मूला ऑफ एनसीएफ, की ncf 2005 का जो की फॉर्मूला क्या है, जो प्रमुख सूत्र क्या है, लर्निंग विदाउट बर्डन, की बोझ रहित अधिगम, कि बच्चों को सिखाया जाए, उनको समझाया जाए, बताया जाए, उनकी जो नॉलेज है बच्चों को मौका दिया जाए कि बच्चे अपनी नॉलेज को खुद से क्रिएट करें, खुद से निर्माण करें। तो जो लर्निंग होनी चाहिए वो जो भी बोझ है, जो भी बर्डन है, उससे रहित होना चाहिए। लर्निंग विदाउट बर्डन, बोझ रहित अधिगम, यही इसका ncf 2005 का की फॉर्मूला है, तो इसको आप याद रखना। उसके बाद मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ ncf 2005 की इसके मुख्य उद्देश्य क्या है।
To make learning a pleasurable experience should be imparted, कि एक आनंददायक अनुभव के रूप में शिक्षा प्रदान करना, कि शिक्षा बच्चों को प्रदान की जाए तो एक प्लेजरेबल एक्सपीरियंस होना चाहिए, आनंददायक अनुभव होना चाहिए, कोई बोझ की तरह बच्चों को ना सिखाया जाए बल्कि एक अपॉर्चुनिटी के रूप में बच्चों को सिखाया जाए, बच्चा सीखते समय खुशी महसूस करे, एक्टिविटी के थ्रू बच्चों को बताया जाए। तो लर्निंग जो होना चाहिए ये फन के थ्रू होना चाहिए, ना कि बर्डन के द्वारा। To keep children away from the stress of examination, की परीक्षा के तनाव से बच्चों को दूर रखना। To encourage the individual to develop a sense of self reliance, की आत्मनिर्भरता की भावना विकसित करने के लिए व्यक्ति को प्रोत्साहित करना, कि बच्चों में जो आत्मनिर्भर की भावना, आत्मनिर्भरता की जो भावना है उसको विकसित करना, इस तरह का जो करिकुलम होना चाहिए। To develop the spirit of non violence and unity in the society, कि समाज में अहिंसा और एकता की भावना को विकसित करना। To develop child centred approach in education, की शिक्षा में बाल केंद्रित दृष्टिकोण को विकसित करना, क्योंकि इससे पहले का जो NCF 2005 से पहले का 2000 में जो आया था उसमें वो सब्जेक्ट सेंटर्ड था और उससे पहले का टीचर सेंटर्ड होता था, लेकिन इसमें कहा गया कि एजुकेशन चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए, बच्चों की नीड को ध्यान में रखकर, उनके इंटरेस्ट को ध्यान में रखकर बच्चों को पढ़ाया जाए, बताया जाए, समझाया जाए। To provide a standard curriculum for all without discrimination, कि सभी को भेद रहित एक मानक पाठ्यक्रम प्रदान करना। फिर गाइडिंग प्रिंसिपल्स की अगर हम बात करें कि NCF 2005 का गाइडिंग प्रिंसिपल क्या है, मुख्य सिद्धांत connecting learning to real life examples outside school, कि ज्ञान को सिर्फ विद्यालय तक नहीं बल्कि बच्चे का विद्यालय के बाहर जो जीवन है, जो एक्सपीरियंस है, उससे जोड़ा जाए, ताकि बच्चा क्लास में जो कुछ सीखेगा अगर उसको अपनी लाइफ से रिलेट करेगा तभी तो और अच्छे से सीखेगा, उसका इंटरेस्ट डेवलप होगा। तो ज्ञान को बच्चों की जो डेली लाइफ है उससे जोड़कर बच्चों को पढ़ाना, बताना। Ensuring different learning approaches rather than rote method, की सिर्फ रटने की जगह पे जो पढ़ाई की जो और और तरीके हैं, जो मेथड है, सबका प्रयोग करना, एक्टिविटी के थ्रू सिखाना, एक्सपीरियंस के थ्रू बच्चों को सिखाना। तो सिर्फ जो रोट रोट मेथड है उसके स्थान पर जो और जो नए नए अप्रोचेस है, मेथड है, उसका यूज करना। पाठचर्या पाठ्य पुस्तक केंद्रित ना रह जाए, कि enhancing the curriculum to offer knowledge and experience beyond text book, कि जो नॉलेज है, जो ज्ञान है, वो सिर्फ पाठ्य पुस्तक पर केंद्रित ना रहे बल्कि इसमें जो बच्चों का अपना डेली लाइफ का जो एक्सपीरियंस है उस पर भी आधारित होना चाहिए। तो जैसे मैंने आपको बताया कि 2000 का जो NCF था वो जो टेक्स्ट बुक है, जो सब्जेक्ट है, उस पर सेंटर्ड था, लेकिन इसमें क्या कहा गया कि ज्ञान सिर्फ पाठ्य पुस्तक तक सीमित ना रह जाए, बच्चे अपने एक्सपीरियंस से सीखें, अपनी डेली लाइफ का जो एक्सपीरियंस है उसके आधार पर बच्चों को सिखाया जाए। तो जो नॉलेज है सिर्फ टेक्स्ट बुक तक नहीं होना चाहिए, उससे भी बियॉन्ड होना चाहिए।
कक्षा कक्ष को गतिविधियों से जोड़ा जाए तथा इसे लचीला बनाया जाए। Improving flexibility of taking examination and integrating them with class school life की कक्षा को गतिविधियों से जोड़ा जाए और जो भी है इसको और लचीला बनाया जाए ताकि आ, किसी बच्चा जो है वो अपना खुशी खुशी चीजों को अपने इंटरेस्ट के हिसाब से, अपनी रुचि के हिसाब से चीजों को सीखे। फ्लेक्सिबल होगा तो सीखने में आसानी होगी। एक ऐसी अधिभावी पहचान का विकास हो जिसमें प्रजातांत्रिक राज्य व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रीय चिंताएं सम्मिलित हो। तो इस तरह से बच्चों को सिखाना, इस तरह से बच्चों को बताना कि जो प्रजातांत्रिक मूल्य है वो उसके बारे में बच्चों को पता चले और जो बच्चों की जो जो हमारा जो देश की जो चिंताएं हैं, जो इशू है, जो चैलेंजेस है, उसके बारे में बच्चों को पता चले और बच्चा इन चीज़ों से अवेयर हो। तो इस तरह से बच्चों को सिखाना, इस तरह का कंटेंट देना, इस तरह की जो नॉलेज है बच्चों में डेवलप करना, उनकी डेली लाइफ से जोड़कर। फिर सब्जेक्ट एरियाज ऑफ NCF 2005 के NCF 2005 के विषय क्षेत्र की बात करें तो अगर हम प्राइमरी लेवल की बात करें कि प्राइमरी लेवल पे क्या-क्या बताया गया, क्या-क्या बच्चों को पढ़ाया जाए, सिखाया जाए, तो मदर टंग, मैथमेटिक्स, गणित, इंग्लिश, एनवायरनमेंट स्टडी, ईवीएस जिसको हम कहते हैं, art, health education, work experience, तो ये सारी जो चीज़ें हैं बच्चों को प्राइमरी लेवल पे पढ़ाई जाए। और फिर अगर हम बात करें अपर प्राइमरी, अपर प्राइमरी का मतलब है कि क्लास सिक्स से लेकर एट क्लास, ठीक है। तो इस लेवल पे बच्चों को mother tongue, English, modern Indian language, modern Indian language में भाषाएं जो हो सकती हैं वो कोई भी जो हमारे संविधान में जो 22 भाषाएं हैं, ऊपर की दो भाषाओं को छोड़कर, पंजाबी हो सकती है, उर्दू हो सकती है, तमिल, तेलुगु हो सकती है, बंगाली हो सकती है, तो इनको मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज कहा गया है। तो एक तरह से देखें तो अपर प्राइमरी लेवल सिक्स से लेकर एट क्लास तक यहाँ पे थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला की बात की जा रही है कि बच्चों को तीन भाषाएं सिखाई जाएं। बहुत जगह जो है तीसरी भाषा के रूप में बच्चों को संस्कृत भी बताई जाती है। Mathematics, science, social studies, work experience, art, computer education, तो ये सारे जो सब्जेक्ट हैं बच्चों को अपर प्राइमरी लेवल पे या लोअर सेकेंडरी लेवल पे बच्चों को पढ़ाई जाए। उसके बाद अगर हम सेकेंडरी लेवल की बात करें, मतलब है क्लास नाइन टू टेंथ, तो mother tongue, English, Sanskrit, mathematics, science, social studies, work experience, art, तो ये सारे के सारे कंप्यूटर एजुकेशन, ये सारे सब्जेक्ट बच्चों को सेकेंडरी लेवल पे पढ़ाए जाएं। और इसके अलावा अगर हम हायर सेकेंडरी मतलब इलेवन ट्वेल्थ क्लास की बात करें तो जैसे आप सबको पता है कि आर्ट, कॉमर्स, साइंस स्ट्रीम होती हैं, तो अगर हम आर्ट स्ट्रीम की बात करें तो mother tongue, English, history, geography, civics, economics, sociology, psychology, ये सारी चीज़ें बच्चों को पढ़ाई जाए। कॉमर्स की बात करें तो यहाँ पे भी मदर टंग है, इंग्लिश है, मैथमेटिक्स, अकाउंटेंसी, टाइपिंग, बिजनेस, ये सारी बात कही गई थी कि कॉमर्स में ये चीज़ें बच्चों को पढ़ाई जा सकती हैं। इसके अलावा साइंस अगर सेक्शन की बात करें, स्ट्रीम की बात करें तो mother tongue, English, physics, chemistry, biology, computer, ये सारी चीज़ें साइंस स्ट्रीम के बच्चों को पढ़ाई जाए। खैर अब 2000 जो 20 का एनईपी है और अब जो एनसीएफ जो बनेगा तो इसमें तो ये जो सारी जो स्ट्रीम है इसको खत्म ही कर दिया गया है, लेकिन 2005 में ये स्ट्रीम बताई गई थी और इसमें क्या क्या सब्जेक्ट हैं बच्चों को पढ़ाए जाएं तो उस पर चर्चा की गई थी। उसके बाद अगर हम इसके रिकमेंडेशन की बात करें, ncf 2005 की जो मुख्य सुझाव और सिफारिशें कौन कौन सी हैं तो उसको भी हम देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर भाषा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए कि बच्चों को जो प्राइमरी एजुकेशन है उनकी मदर टंग में दी जाए। इसके अलावा शिक्षण सूत्र जैसे ज्ञात से अज्ञात की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर आदि का अधिकतम प्रयोग हो। तो जो अगर हम टीचिंग फॉर्मूला की बात करें तो सबसे पहली चीज है कि known to unknown. Known to unknown का मतलब है कि क्लास में जाओ तो बच्चों से पहले वो क्वेश्चन पूछो जो बच्चों को आता हो, ताकि बच्चे का इंटरेस्ट लर्निंग की तरफ हो, पढ़ाई की तरफ बन सके। और उसके बाद फिर बच्चों से वो क्वेश्चन पूछो जो उनको नहीं आता हो। ठीक है, तो जो भी अप्रोच होनी चाहिए नॉन टू अननोन होनी चाहिए। क्लास में जाते ही बच्चों से ऐसे क्वेश्चन, कठिन क्वेश्चन पूछने लगोगे जो बच्चों को पता ही नहीं, तो कहीं ना कहीं उसके मन में डर पैदा होगा, ठीक है, उसका इंटरेस्ट भी खत्म हो सकता है। तो इसलिए इसमें सुझाव दिया गया है कि बच्चों से पहले आप वो क्वेश्चन पूछो जो बच्चों को आता हो, उनके डेली लाइफ से रिलेटेड, ताकि बच्चे का इंटरेस्ट धीरे धीरे डेवलप होने लगे, फिर उनसे वो पूछो जो उनको नहीं पता हो। ठीक है, कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट कि बच्चों से चीजें पहले क्या पूछो, मूर्त से अमूर्त की ओर या ज्ञात से अज्ञात, जो बच्चों को पहले पता हो वो पूछो, फिर जो नहीं पता हो धीरे धीरे उस तरफ बढ़ो। उसके बाद value should be inculcated by giving a good environment, not by preaching, कि मूल्यों को उपदेश देकर नहीं, बच्चों को अच्छी बातें उपदेश देकर नहीं, बल्कि एक अच्छा एनवायरनमेंट देकर स्थापित किया जा सकता है। आप बच्चों से बोलो, एज ए टीचर आप बच्चों से बोलो कि भाई झूठ बोलना पाप है, ठीक है, झूठ नहीं बोलना चाहिए, गलत बात है, लेकिन आप खुद झूठ बोल रहे हो तो क्या सिखाओगे। इसलिए उनको उपदेश देकर नहीं, बल्कि एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाओ क्लास का, स्कूल का, जहां पे बच्चा देखकर चीजों को सीखे। To provide stress free environment to the children in the school, कि बच्चों को विद्यालय में तनाव मुक्त वातावरण प्रदान करना। टू प्रमोट पीस एजुकेशन, की शांति शिक्षा को बढ़ावा देना। पढ़ने लिखने के लिए बुनियादी भौतिक संसाधनों की कमी को पूरा किया जाए, कि पढ़ने लिखने में जो भी नेसेसरी जो चीजें हैं, जो सामान है, वो स्कूल में क्लासरूम में उपलब्ध कराए जाएं।
The burden of the school bag should be reduce, कि बस्ते का बोझ कम किया जाए। इसके अलावा information should not be considered as knowledge, कि सिर्फ जो सूचना है उसको अपने आप में ज्ञान ना माना जाए, सूचना को सूचना तक रहने दिया जाए और ज्ञान की बात करें तो उसके लिए बच्चों को खुद से एफर्ट्स करने का मौका दिया जाए कि बच्चा अपने खुद के परिश्रम से, खुद की मेहनत से, खुद के रिसर्च से ज्ञान तक खुद पहुंचे। तो सूचना को ज्ञान ना माना जाए। The curriculum should be design keeping in mind the all round development of the child, कि पाठचर्या का निर्माण बालक के जो चहुमुखी विकास है, होलिस्टिक डेवलपमेंट है, उसको ध्यान में रखकर किया जाए। Inclusive education should be adopted in the school, कि विद्यालय में समावेशी शिक्षा को अपनाया जाए। To create an inclusive environment for all the student, कि सभी विद्यार्थी हेतु समावेशी वातावरण तैयार करना ताकि बच्चा चाहे शारीरिक रूप से ठीक हो नहीं हो, लेकिन सभी एक ही स्कूल में पढ़ सकें, साथ में एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें, साथ में पढ़ें, साथ में सीखें। तो यहाँ पे इंक्लूसिव एजुकेशन की बात की जा रही है। इसके अलावा विद्यार्थियों के मानसिक स्तर और योग्यता के अनुसार पाठ्यक्रम का निर्माण हो और किसी तरह का कोई फिजिकल पनिशमेंट बच्चों को ना दिया जाए। फिजिकल पनिशमेंट जो कॉर्पोरल पनिशमेंट है उस पर पूरी तरीके से रोक लगाई जाए। Imagination and original writing should be encourage as much as possible, कि कल्पना तथा मौलिक लेखन को अधिक से अधिक प्रोत्साहित किया जाए। कि बच्चों को मौलिक लेखन क्या होता है कि बच्चा खुद से चीजों को सोचेगा, खुद से लिखेगा। अगर आप बच्चों से मान लो कहो कि भाई तुम गाइड में से देख के लिख के लाओ, तो मौलिक लेखन थोड़ा ना होगा। मौलिक लेखन क्या होगा कि बच्चा जो बच्चे ने एक्सपीरियंस किया हो, मान ले बच्चा जो है उसने कोई एक्सीडेंट देखा हो, कहीं घूमने गया हो, तो उसको जो भी चीजें उसने वहां पे देखी हो तो बच्चा खुद से सोच कर लिखे, खुद से इमेजिन करके लिखे, तो ये मौलिक लेखन होगा। नकल को हम मौलिक लेखन नहीं कहेंगे। मौलिक लेखन जो बच्चा खुद से सोच कर अपने एक्सपीरियंस के आधार पर खुद से समझ कर कल्पना करके लिखे। In the time table student get enough leisure and time and play time, कि समय सारणी जो भी विद्यालय की उसमें बच्चों को पर्याप्त अवकाश और खेलने का समय मिले। सिर्फ पढ़ाई बुक्स के बोझ से उसको दबा ना जाए, बल्कि खेलने का भी उसको खाली ऐसा टाइम दिया जाए कि बच्चा जब स्ट्रेस हो तो अपना स्पोर्ट्स के थ्रू वो स्ट्रेस जो है कहीं ना कहीं खत्म हो सके। तो leisure time and play time का भी मौका दिया जाए। Vocational education and training should be given importance, की व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण को महत्व दिया जाए। और innovation should be encourage in education, की शिक्षा में नवाचार नएपन को बढ़ावा दिया जाए।
और अगर हम बात करें कि NCF 2005 में इंक्लूसिव एजुकेशन को लेकर क्या क्या सजेशन दिए गए तो उसको भी हम जान लेते हैं कि NCF 2005 में समावेशी शिक्षण प्रणाली को प्रोत्साहित करता है। एनईपी 2005 जो है जो इंक्लूसिव एजुकेशन को प्रोत्साहित करता है, क्योंकि यह विद्यालय को एक ऐसी जगह बनाने के बारे में है जहाँ सभी बच्चे, चाहे कोई किसी भी कास्ट से हो, किसी भी एरिया से हो, शरीर से ठीक हो ना हो, सभी बच्चे एजुकेशन में भाग लें और सभी को सीखें। तो इसलिए NCF 2005 इंक्लूसिव एजुकेशन को प्रोत्साहित करता है। Not to address student और groups of student with disable और डिसेबल वर्ड, कि विद्यार्थियों को या विद्यार्थी समूह है उन्हें अपलंग, अपंग, विकलांग, निर्योग्य इस तरह से संबोधित ना किया जाए, किससे, क्योंकि इससे उनका मनोबल गिरता है, उससे वो डिमोटिवेट होते हैं। ठीक है, तो इसलिए ऐसे शब्दों से उनको संबोधित ना किया जाए। Difference among student should not be seen as a problem but as a helpful resource for learning, कि बच्चों के बीच में जो डिफरेंस है, जो मतभेद, उसको समस्या के रूप में ना देखा जाए बल्कि एक संसाधन के रूप में देखा जाए। बच्चे अलग-अलग क्षेत्र से आ रहे हैं, अलग-अलग भाषा बोलते हैं, तो समस्या नहीं है, बल्कि एक संसाधन के रूप में हम बच्चों को पढ़ा सकते हैं कि बताओ ये शब्द है, इसको अलग-अलग जगह पे क्या-क्या बोलते हैं, किस तरह से अलग-अलग जो एरिया है उनका क्या कल्चर है, क्या खान पान है। तो ये डिफरेंस जो है इससे बच्चों को सिखाया जाए, ना कि इसको एक प्रॉब्लम के रूप में समझा जाए, इसको एक रिसोर्स के रूप में समझा जाए। Arranging adequate teaching material for the student in the class, की कक्षा में विद्यार्थियों के लिए पर्याप्त जो सामग्री है उसकी व्यवस्था करना। इसके अलावा विद्यार्थियों की आवश्यकताओं और रुचियों के ध्यान में रखकर विभिन्न शिक्षण विधियों का प्रयोग करना और पाठचर्या में विद्यार्थियों के लिए पर्याप्त अवसर, बच्चों के लिए अपॉर्चुनिटी ज़्यादा से ज़्यादा उपलब्ध हो ताकि वे अध्ययन में सफलता पा सकें और अपनी जो संभावनाएं हैं, जो उनकी जो काबिलियत है उसका पूर्ण विकास कर सकें। तो बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी देना। अब अगर हम इसके समरी की बात करें, सारांश की बात करें, तो NCF 2005 present a broad outline of Indian education, कि NCF 2005 जो था भारतीय शिक्षा की एक विस्तृत रूपरेखा प्रस्तुत करता है। In this the aims of education, content and method of teaching learning have been discussed. और इसमें कितने चैप्टर हैं टोटल, हमने 5 चैप्टर की बात की, टोटल इसमें 5 चैप्टर हैं। और in which the syllabus from class 1 to class 12 has been presented, की क्लास 1 से लेकर और 12 तक जो है उसको प्रेजेंट किया गया है, क्या क्या सब्जेक्ट होने चाहिए, बच्चों को क्या क्या पढ़ाया जाए, इन स्तरों पे कौन सी विषय बच्चों को पढ़ाए जाएं, कैसे पढ़ाए जाएं, इसकी पूरी एक रूपरेखा जो एक आउटलाइन जो है, एक फ्रेमवर्क जो है इसमें बताया गया है। तो आज की इस वीडियो में हमने NCF 2005 के बारे में एक कंप्लीट जो डिटेल है वो आपको पता चली। तो आप वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।